अगर मैं जीवित रहा तो मैं संपूर्ण भारत को अ, बौद्धमय बनाऊँगा। तो आप इस एस्पेक्ट को अ, कैसे देखते हैं?
हुँ।
मतलब आज की डेट में क्या अब जैसे अब लोगों ने ये बौद्ध जो है बुद्धिस्ट ये इसको एक रिलीजन ही बना दिया है, वो एक अथीस्ट की ही टीचिंग है।
हुँ, हुँ।
मैं वही बात कर रहा था आपसे कि अभी लोगों ने उसको रिलीजन बोलना शुरू कर दिया, चालू कर दिया उसको।
हुँ, नहीं, कौन कह रहा है?
तो आप
रिलीजन है ही नहीं। सम्राट अशोक अपना शिलालेख लिखवाए थे, तब भी रिलीजन का शब्दावली था, उन्होंने नहीं इस्तेमाल किया था। हाँ जी, आस्क क्वेश्चन बताइए क्या कहना चाहते हैं?
जय भीम सर।
हाँ, जय भीम। जी, बताइए।
सर अ, मुझे बहुत डाउट थे लेकिन अ, अ, मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस करना चाहूँगा।
हुँ, हुँ।
सर देखिए अ, अब जो अब हम चल हमारा जो सोशल लाइफ है हम चल रहे हैं, हम बता रहे हैं लोगों को कि what is the main history behind this Hinduism और ब्राह्मणिज्म। पर अगर जो लोग फॉलो कर रहे हैं तो अगर वो मानवता रखते हैं और अपने धर्म के नाम पर कुछ सेलिब्रेशन या फेस्टिवल्स मनाते हैं अ, और उनका जो मोटिव है वो मानवता के लिए होता है, तो इसमें गलत क्या है? जैसे अगर मैं बात करूँ कि जैसे अभी रक्षाबंधन हुई है, अगर किसी बहन को अ, किसी भाई के हाथ से राखी बांधने पर अ, उसे खुशी मिलती हो या उस उस त्योहार पे उसे आनंद मिलता हो तो उसमें गलत क्या है?
ओके, बहुत खूबसूरत क्वेश्चन है आपका। आ, आस्क क्वेश्चन जी, बहुत खूबसूरत क्वेश्चन है। एक बात बताइए आस्क क्वेश्चन जी, मान लीजिए कि भारत में मुस्लिम भी रहते हैं, सिख भी रहते हैं, ईसाई भी रहते हैं, कुछ यहूदी भी रहते हैं, पारसी भी रहते हैं, बहुत सारे धर्म मजहब के लोग रहते हैं। सबके अपने-अपने उन्होंने अपना जो धर्म है उसके हिसाब से अपने-अपने अलग कल्चर भी डेवलप किया हुआ है, वो भी अपनी परंपरा और सारी चीज़ें मनाते हैं। तो अगर कोई मुस्लिम जो है अपना कोई त्योहार मनाता है जिसमें वो अपने लोगों से मिलता है, जुलता है, भले ही उसके पीछे का इतिहास कुछ भी रहा, उस त्योहार में वो अपनी खुशियाँ मनाता है, तो क्या जो ब्राह्मणिकल लोग हैं, जो आप पूछ रहे हैं, क्या उनको उस चीज़ से ऐतराज़ होगा? क्या वो भी जाकर मनाने लगेंगे? जी, आस्क क्वेश्चन जी।
नहीं सर, वो तो डेफिनेटली नहीं मनाएँगे क्योंकि उनकी शायद आस्था हाँ बट हाँ बट हाँ हाँ।
नहीं मनाएँगे। आस्था दोनों की अलग-अलग है, दोनों की आस्था अलग-अलग है, यही हुआ ना? उसी तरह से ईसाइयत को ले लें, ईसाइयत भी अपना अलग-अलग त्योहार मनाते हैं, तो क्या ब्राह्मणवादी लोग हैं उनका मनाने लगेंगे?
नहीं मनाते तो नहीं है लेकिन रिस्पेक्ट जरूर देते हैं जिसमें मानवता है।
सोचिए। नहीं मनाएँगे। हुँ, मानवता है, क्योंकि इन दोनों का आपस में टकराव नहीं है। इन दोनों का आपस में टकराव नहीं है। अब बात आती है कि जिसे मंदिर में ही नहीं घुसने दिया गया, जिसको धर्म ग्रंथ में ये कह के दुत्कारा गया कि तुम शूद्र हो, अछूत हो, 10 से 12 दिन के बच्चे का जब आप नामकरण कहते हैं कि इसका नामकरण ही निंदा युक्त कर दो कि जिंदगी भर इसकी निंदा होती रहे। एक बच्चा 10 से 12 दिन मासूम बच्चा है जिसको पता तक नहीं है, उसको मनुस्मृति चैप्टर 2 का 31 नंबर श्लोक जो है, 32 नंबर श्लोक है, उसमें कहा जाता है निंदा युक्त नाम रखो ताकि इसका जो है ज़िंदगी भर मतलब उसका निंदा होते रहे, निंदा नाम ही रख दिया आपने उसका गलत सा। और ब्राह्मण का ब्राह्मण युक्त नाम रखो। तो जब इस तरह की प्रथा आप रखते हैं, तो वो तो जिसको आप सता रहे हैं, दबा रहे हैं, उससे आप कहेंगे कि हम जो चीज़ अब मान रहे हैं उसी को तुम भी मानो, तो तो विरोध करेगा करेगा। जब उसको मन करता था मंदिर में जाने का, तब तो आप उसको शूद्र अछूत कह के मंदिर में नहीं घुसने दिए। तो आप अब उसी मंदिर का जश्न मनाने की बात करते हो, तो ये तो उसके ऊपर है ना कि जब आप वो उस वो खुद रियलाइज़ करेगा ना कि उसको जाना है कि नहीं जाना है। आप उसको अपना धर्म मानने के लिए कह क्यों रहे हो? जब आपके धर्म में शूद्र कह दिया, आपने नीच दिखाया उसको, जैसे इस्लाम की किताबें पढ़ेंगे तो उसमें ईसाइयों को, यहूदियों की निंदा की गई है। तो भाई ये तो इस्ला, इस्लाम वाले तो नहीं जा रहे हैं ईसाइयों से कहने कि हम तुम्हारी निंदा किए हुए हैं, फिर भी तुमको हमारा ही ईद मनाना पड़ेगा, तुमको हमारे ही त्योहार मनाने पड़ेंगे। अब इस्लाम वाले भी ज़बरदस्ती निंदा भी किए हैं अपनी किताबों में, फिर दोनों को पकड़ लें, पकड़ के कहने तुझे तो मेरे ही धर्म को मनाना पड़ेगा, तब तो वो मनाएगा, कुछ लोग मना भी लेंगे या कुछ लोग गाली भी देंगे, कुछ लोग विरोध भी करेंगे, ये भी तो होगा ना। क्यों आस्क क्वेश्चन, ऐसा नहीं हो सकता।
सर प्रॉब्लम वो नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि ब्रा, ब्रा, ब्राह्मणिज्म जो फॉलो कर रहे हैं लोग, मतलब जो अपर कास्ट लोग हैं, अगर वो ये सब कर रहे हैं तो इट्स गुड, क्योंकि वो उनका धर्म है।
प्रॉब्लम यही तो प्रॉब्लम है ना। हम्म। हम्म।
लेकिन जो ओबीसी कैटेगरी के, सुनो ना सर, जो ओबीसी कैटेगरी के लोग हैं, जो ओबीसी कैटेगरी के लोग हैं और जो एससी एसटी कैटेगरी के लोग हैं, ये ऑलरेडी द शूद्रस एंड अतिशूद्र में आते हैं।
वही मैं बोल रहा हूँ ना कि जब हाँ हाँ बोलिए। हम्म। हम्म।
सो इनको और यही लोग ज्यादा फॉलो करते हैं।
हम्म।
ब्राह्मण लोग तो max to max three to five percent हो गए, बट ये जो मैक्सिमम माइनॉरिटीज जो लोग हैं, जो मेजोरिटी में है अब, जो OBC and S C S T है, ये लोग फॉलो करते हो, आप इनको क्या बोलोगे? मैं उनकी बात कर रहा हूँ।
देखें, वो उनका आपसी मैटर है। अब मान लेते हैं कि इस्लाम जो है उसने अपने धर्म ग्रंथ में यहूदी और ईसाइयत की निंदा कर दी। अब कुछ इस ईसाइयत के लोग हैं, कुछ यहूदी लोग हैं, उनको मन कर रहा है कि नहीं नहीं तब भी हम इस्लाम के ना कुछ ईद उद मुबारक दे देंगे, तो उनकी अपनी मर्जी है, दे रहे हैं, खुशी की बात है, अच्छी बात है, दे रहे हैं। लेकिन ये उनके ऊपर भी है कि अगर उनके बाकी लोग अगर ये कह रहे हैं कि नहीं नहीं उसने तो हमें तो गाली गलौज किया है भाई, हम उसकी चीज़ों को नहीं मानेंगे, तो वो उनके ऊपर है, वो लोग अपने लोगों से बातचीत कर सकते हैं कि उनको मनाना चाहिए कि नहीं मनाना चाहिए, ये उनके अपने डिस्कशन का विषय है। इसमें इस्लाम को कूद कर जाकर और दूसरे पर हमला करने की नहीं जरूरत है कि नहीं तुमको तो मनाना ही पड़ेगा, तुमको मानना पड़ेगा, नहीं तो तुम मुस्लिम विरोधी कहलाओगे, ऐसा नहीं कर सकता। उसी तरह से ब्राह्मणिज्म जो है वो भी फोर्स नहीं कर सकता है जिनको वो शूद्र अतिशूद्र कह रहा है कि तुमको मनाना पड़ेगा, पर जिसको शूद्र अतिशूद्र अंत्यज कह रहा है वो लोग स्वतंत्र हैं, वो आपस में डिस्कशन कर सकते हैं कि हमको मनाना है कि नहीं मनाना है। क्योंकि हमें अब भाई हम हम इंसान है ना भाई, हम कोई पालतू जीव थोड़े ही हैं कि उसको आपने मार दिया और उसके बाद से भी रोटी खानी है तो फिर से पहुँच गया, दो लाठी खाने के बाद से फिर से पहुँच गया, मैं रोटी दे दो, रोटी दे दो मालिक, हैं? ये थोड़ा ही है। तो वो स्वतंत्र होने चाहिए, जिसको आप शूद्र अतिशूद्र कह रहे हो, अंत्यज कह रहे हो, वो स्वतंत्र है, आपस में डिस्कशन करेंगे, उनका अपना अंदरूनी मैटर है कि वो मानेंगे या ना मानेंगे। जी, आस्क क्वेश्चन।
ओके सर, मुझे और एक क्वेश्चन था।
हम्म हम्म।
अ, सर आपका अ, क्या आंसर होगा इस पर कि अ, अगर कोई अ, ज, अ, इस समय पे अगर कोई वेज है या नॉन वेज है तो आप इसको किस नज़र से देखते हो? एक नॉन वेजिटेरियन मतलब एक आदमी ने एक इंसान ने नॉन वेजिटेरियन होना चाहिए या नहीं?
देखें, इंसान को वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, ये डिपेंड करता है हर चीज़ की एक एज होती है, हर एक कल्चर होता है। आप ये देखिए कि किसी के यहाँ साग-सब्जियाँ मिलती ही नहीं हैं। कोई ऐसे जगह पर रहता है पहाड़ी इलाके पर, ठंडी जगहों पर रहता है, जहाँ बड़ा मुश्किल से कोई फसल या कोई चीज़ हो पाती है, उसके पास खाने के कुछ नहीं हो। तो वो जितनी भी चीज़ उसको खाना है, वो चाहता है कि हम कम से कम चीज़ें खाएँ, ऐसी चीज़ खाएँ जिससे हमारा लंबे समय तक हम अपने को सुरक्षित रख सकें। उस एनर्जी को ज़्यादा समय तक हम उसी से अपना पोषण लेते रहें, तो वो फिर मांस खाएगा ही खाएगा, उसको आप रोक नहीं सकते, क्योंकि वहाँ आप सप्लाई भी कहाँ से सब्जी ला के देंगे। रेगिस्तान के इलाके हैं जहाँ पे सब्जियाँ नहीं होती, फसलें नहीं होती, वहाँ के लोगों को आज तो ग्लोबलाइजेशन हो गया है कि अन्न-वन्न सारी चीज़ें, पानी वगैरह भी सप्लाई कर दी जा रही है। जब नहीं था तो वो मजबूर थे कि अगल-बगल के जितने भी जीव थे या जो भी जीव था उसको मारते थे, खाते थे, उसी से काम चलाते थे। नहीं था वहाँ पे सुविधा। तो ये खान-पान की जो सुविधा है, ये पूरे दुनिया में पाई गई है और इस तरह से पाया गया है कि जहाँ जिसकी ज़रूरत है वहाँ पे उसके हिसाब से वो ढल गया है, अपनी-अपनी ज़रूरतों के अनुसार। अब मच्छर को ही देख लीजिए, जो मॉस्किटो होता है वो इंसान का खून ना पिए तो भी उसका काम चल जाए और मेल जो है वो तो ज़िंदगी भर ना पिएगा तो भी उसका काम चल जाएगा। पर जो फीमेल मच्छर होती है वो जब प्रेग्नेंट हो गई, यानी जब उसको अंडे देने होंगे, तब उसको खून की ज़रूरत, उसको लगता है कि हम ऐसा कुछ पौष्टिक खाना खाएँ, पौष्टिक चीज़ें लें, तो वो इंसानों का खून चूसती है। तो ये चीज़ वो भी बिना उसके इंसान का खून चूस ज़िंदा रह सकते हैं, लेकिन ज़रूरत उसी तरह इंसान का भी है। इंसान भी एक उभयचर प्राणी के रूप में है, वो चाहे तो शाकाहारी रह सकता है, पर अगर उसको मिल रहा है, मांस मिल रहे हैं, उसको टेस्ट आ गया है, तो खाएगा ही खाएगा। जैसे कहावत है ना कि शेर जो है, चीता जो है, जब तक उनको इंसान के खून उनके मुँह न लग जाए, तब तक वो हिंसक नहीं होते हैं, तब तक इन, इंसान का शिकार नहीं करते। एक बार खून लग गया तो वो बार-बार इंसान का शिकार करते हैं। तो जो नहीं खा रहा है, मांस मछली नहीं खा रहा है, वो इस बात पर अपने को अड़ा हुआ है, जिद पर टिका रहेगा कि हाँ भाई देखो ये ना गलत है, नहीं खाना चाहिए, ये गंदे लोग हैं, ये ये चीज़ है, ये अच्छा चीज़ नहीं है, नहीं खाएगा। पर जो खा रहा है उसको आप कितना भी समझा देंगे कि भाई ये गलत है, वो गलत है, नहीं खाएगा। और कई बार तो ऐसा होता है कि जो खा रहा है और उसको कुछ-कुछ बीमारी हो जाती है और जो डॉक्टर मना कर देता है कि भैया अब आपको नहीं खाना है, तब वो कंट्रोल कर सकता है तो करेगा, नहीं करना होगा तो आगे मरेगा। तो ये स्टेजेज़ होती हैं लाइफ़ की जो अपने आप में इंडिपेंडेंट हैं और खुद से चयन करना चाहिए बैलेंसिंग कि आपको किस तरह से बैलेंस वे में जीना है। जी, आस्क क्वेश्चन जी।
सर तो आज के सिचुएशन में क्या ये सब सही है? और अ, अगर कोई इंसान या कोई बंदा बोल रहा है कि चलो तुम खा भी रहे हो मांस मच्छी मटन, तो किसी को मारकर खाना, मतलब किसी जीव की हत्या कर कर खाना, क्या ये सही है?
देखें, किसी जीव की हत्या करके खाना, ये अगर आप एक ह्यूमनिस्ट के नज़रिए से देखेंगे, एक मानवतावादी के नज़रिए से देखेंगे, तो आप एक वीगन के नज़रिए से देखिए, एक वेजिटेरियन के नज़रिए से देखेंगे, तो आपको लगेगा कि यार हमको नहीं मारना चाहिए। क्योंकि हर चीज़ में एक भेद है ना। देखिए, इंसान को भी जब फांसी पे चढ़ाया जाता है, तो ये देखा जाता है मानसिक रूप से विक्षिप्त नहीं है ना, है तो इंसान ही, लेकिन मानसिक रूप से विक्षिप्त होगा तो उसको रोक दिया जाता है कि नहीं पहले इसका इलाज कराओ फिर इसको फांसी पड़ेगी। तो अ, खाना तो आप जब भी कुछ खाएँगे तो किसी न किसी की हत्या ही तो कर रहे हैं। उसका ज़ुबान नहीं होगा, शाक-शाकाहारी खा रहे हैं शाक भी खा रहे हैं, उसके अंदर भी जान है। फल खा रहे हैं तो फल तो अपने कुछ प्रोडक्ट जो है छोड़ देता है, समझ रहे हैं ना? प्रो- मतलब कि फल पकेगा, वो गिरेगा, उससे फल को नुकसान नहीं है। लेकिन पेड़-पौधे हैं, साग-सब्जियाँ हैं, उसको तो आप तोड़-तोड़ के भी खा रहे हैं। तो ये जो साग-सब्जियाँ हैं, उसको ये मान के चला जाता है कि इसकी कम से कम हमारी तरह ज़ुबान नहीं है, हमारी तरह खून ब्लड नहीं है, जो बहेगा तो सीधे उतार लिए, खा लिए, इस तरह से कर लिए। लेकिन जब आप वेजिटेरियन से बात नॉन वेजिटेरियन से बात करेंगे तो वो भी कुछ इसी तरह की दलील देना पसंद करेगा कि भाई जीव तो उसमें भी है। ये क्या होता है कम जीव, बड़ा जीव, बोलने वाला जीव, निरीह जीव, नहीं बोलने वाला जीव, सबको खाएँगे। लेकिन एक मानवतावादी जो होता है वो इस हद तक पहुँचता है कि हाँ यार, जो कम से कम हम लोगों जैसा हो रहा है। अब इंसान तो इंसान को मार के नहीं खा रहा है ना, इतना तो भेद करेगा कि यार इंसान को मत मार के खाना, हैं? नरमुड़ी मत खा लेना। तो अ, कुछ कुछ स्पेशल जीवों को ही खाना, वो भी कैरेक्टरी। तो उसी में एक और आगे आप चले जाते हैं कि नहीं, नहीं हमको किसी खून वाले जीव को खाना ही नहीं है, बल्कि हमको तो शाक में खाना है। तो मानवतावादी नज़रिए से शाकाहारी होना बेहतर है। जी, आस्क क्वेश्चन जी।
सर आज के डेट में जो नॉनवेज खा रहे हैं, अब नॉनवेज खा अ, जो खाने वाले लोग हैं उनकी संख्या इतनी बढ़ चुकी है कि जो अब नॉनवेज बेचना ही एक ऑक्यूपेशन बन चुका है, धंधा बन चुका है।
हुँ। हुँ।
तो ये
शुरू से था, पहले और भी ज़्यादा लोग खाते थे। अब तो ज़्यादा वेजिटेरियन हो गए हैं। Buddha के आने के बाद से, Buddha सम्राट अशोक के बाद से हुँ, बोलिए।
सर इंडिया में एटी परसेंट इंडिया में एटी परसेंट ऑफ पॉपुलेशन अभी नॉन वेजिटेरियन है ना।
और अगर
तो इंडिया में 20% 20% तो वेजिटेरियन है ना, 20% तो वेजिटेरियन है। ज़रा सोचिए उस 20% का वेजिटेरियन वाला जो हिस्सा है, पूरे विश्व में आप खोज लीजिए कि क- किस देश में 20% लोग वेजिटेरियन हैं, जो जिसकी इतनी बड़ी संख्या हो। क्या आप सोच सकते हैं चाइना की लगभग इतनी बड़ी संख्या है, वहाँ पे कितने वेजिटेरियन होंगे? सोच भी सकते हैं आप?
नहीं सर, बट जितना मुझे पता है मेजोरिटी तो नॉन वेजिटेरियन ही है वहाँ पर।
तो नॉन वेजिटेरियन हुआ तो वेजिटेरियन भी होना ये चीज़ जो है बुद्धिज़्म ने लोगों को सिखाया है। वो लेकर आया सम्राट अशोक ने हाँ, क्या बोल रहे हैं आप?
राइट सर।
बोलिए ज़रा हमें।
सर आप अ, सही है, मैं मानता हूँ, लेकिन आज अगर हम देख रहे हैं तो मेजोरिटी ऑफ जो पीपल है, पॉपुलेशन है, वो नॉन-वेज खा रहे हैं, ठीक है?
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो हम मेजॉरिटी को पकड़ के चलेंगे ना क्योंकि हमें मानसिकता मेजॉरिटी की चेंज करनी है ना।
नहीं, नहीं मेजॉरिटी तो मेजॉरिटी को अच्छा अच्छा एक बात बताइए, मेजॉरिटी की मानसिकता चेंज करनी है तो आप जो है क्या चाहते आप क्या चाहते हैं? वो कंप्लीट कीजिए पहले।
नहीं, मैं चाहता कुछ नहीं हूँ, मैं ये पूछ रहा हूँ कि क्या माँस खाना सही है क्या किसी की हत्या करके?
हुँ, हुँ।
और अभी तो और ज़्यादा हो चुका है।
आपको क्या लगता है? आपको आपको क्या लगता है?
मुझे नहीं पता सर इसीलिए आपसे क्वेश्चन कुछ पूछ रहा हूँ कि मतलब मुझे एक माइंड में ये क्वेश्चन आया हाँ, मैं खाता हूँ हाँ, मैं खाता हूँ।
आप ख- आप खाते हैं? आप खाते हैं? अच्छा, तो आप- आपने क्या डिसीज़न लिया है आपने क्या डिसीज़न लिया है?
अ, सो सर वैसे ये अ, मैं जहाँ जिस एरिया में रहता हूँ तो हम वीकली 1 या 2 बार खा लेते हैं, तो वो उतना मैटर नहीं करता, ठीक है?
हुँ।
तो लेकिन
क्यों नहीं मैटर करता है? वीकली 1-2 बार खा लेते हैं। वीकली अगर आप 2 बार भी खाते हैं इसका मतलब ये हो गया कि हाँ, इसका मतलब ये हो गया वीकली 2 बार का मतलब आप समझते हैं कितना मतलब क्या हुआ?
हाँ। प्रोटीन। अ, हाँ सर। अ, अगर मैं अभी अ, मेडिकल एस्पेक्ट से जाऊँ तो
मंथ में म- मंथ में वो कितना हो गया? मंथ में 8 टाइम्स हो गया ना?
sir but your body your body आपकी बॉडी जितना प्रोटीन आपको लगता है, वो मैक्स टू मैक्स 50 ग्राम्स के आस-पास होता है, 50-60 ग्राम्स के आस-पास।
हुँ। हुँ।
वो भी ज़्यादा हो गया, लेकिन तब भी अगर मैं हफ्ते में 2 बार अ, कुछ चिकन खा रहा हूँ या मीट खा रहा हूँ, तो वो जितना प्रोटीन दे रहा है, वो भले ही एक्सेस प्रोटीन होता होगा, लेकिन अ, इतना एक्सेस नहीं होता कि किसी की बॉडी को अफेक्ट करे।
हुँ। हुँ।
बट अगर आप हफ्ते में 4 बार, 5 बार खा रहे हो
तो भारत में भारत में कितने भारत में कौन 4 बार, 5 बार खाता है? ज़रा यही बता दीजिए। मुझे तो नहीं लगता है कि भारत में जो स्थिति है उसमें 4 बार, 5 बार खाते होंगे।
बट सर आप- आपने भी
ऐसे तो 2-4 परसेंट ही लोग होंगे जो दिन अ, हफ्ते में 4 बार, 5 बार खाते होंगे।
आपने
भारत में ज़्यादातर जो लोग हैं, मैंने तो यही सुना है जब हम लोग पढ़ते भी थे, तब भी जो दोस्त होते थे, वो हफ्ते में, महीने में कभी 1-2 बार कहेंगे कि अरे!
सर अ, वही आप
मैं जा रहा हूँ चिकन खाने के लिए, आज चिकन अ, बना है। हमने तो कभी नहीं सुना कि किसी हमारे साथ में या किसी जितने भी जो लोग थे वो कोई कहता हो कि रोज़ हमारे यहाँ चिकन बन रहा है, रोज़ मटन बन रहा है, रोज़ ये बन रहा है। वो कभी-कभी सुनने में आता था हफ्ते में, 2 हफ्ते में, महीने में कभी आएगा, 2 महीने में आएगा कि लोग कह रहे हैं कि आज मैं ये जा रहा हूँ बनाने, आज वो जा रहा हूँ बनाने के लिए। तो भारत में मुझे तो नहीं लगता है कि कोई।
डेली के डेली खा रहा है, क्योंकि जो डेली भी खाएगा ना वो इतने जल्दी बीमार पड़ेगा, क्योंकि एक खास तरह का आपका शरीर जो है ना, जैसे पानी ज़रूरी है उसी तरह से चावल और रोटियाँ भी ज़रूरी हैं, सब्जियाँ भी ज़रूरी है ना। केवल आप चिकन मटन से थोड़े पेट भरता है। आप कितना भी खा लीजिए सातों दिन थोड़े चिकन मटन खा सकते हैं। आपको उसके साथ कुछ न कुछ फ्रूट्स भी लेने पड़ेंगे, कुछ सब्जियाँ भी लेनी पड़ेंगी, कुछ न कुछ अन्न तो लेना ही पड़ेगा। कोई भी मांसाहारी जो है बिना शाकाहार के भी ज़िंदा नहीं रह सकता है। एक मांसाहारी को शाकाहार तो होना ही होना है, शाकाहार में प्लस आप मांसाहार थोड़ा-सा ऐड कर सकते हैं, ये चीज़ होता है। वो भी प्रोटीन के लिए। खाना खाते हैं तो उसमें सब चीज़ चाहिए ना, कार्बोहाइड्रेट चाहिए, प्रोटीन चाहिए, विटामिन्स चाहिए, हर चीज़ चाहिए। तो मांस जो है उसको प्रोटीन का सोर्स माना गया है ना, उसको हर चीज़ का सोर्स थोड़े माना गया है। तो जो प्रोटीन की चीज़ें हैं, जहाँ पे लोग पनीर लेते हैं, जहाँ पे अंडा लेते हैं, उन जगहों पे आप उसको ऐड कर सकते हैं। दाल जो लेते हैं, उन जगहों पे आप ऐड कर सकते हैं। बाकी तो आपको शाकाहार की चीज़ें लेनी ही पड़ेंगी। ठीक है, आस्क क्वेश्चन जी, चलें आप खुद
सर सर लास्ट क्वेश्चन है। मैं बस अ, मैं आपसे ये अ, जानना चाहता हूँ कि जैसे बाबा साहब ने कहा था अ, नेपाल में एक अ, उनके सेशन में की भाषण में कि अगर मैं जीवित रहा तो मैं संपूर्ण भारत को अ, बौद्धमय बनाऊँगा।
हाँ, बोलिए। हुँ। हुँ।
तो आप इस एस्पेक्ट को अ, कैसे देखते हो?
हुँ।
मतलब आज की डेट में क्या अब जैसे अब लोगों ने ये बौद्ध जो है बुद्धिस्ट ये इसको एक रिलीजन ही बना दिया है और अभी लोग इसको एक्सेप्ट करने को भी तैयार नहीं है। तो आप इनके आइडियोलॉजी ऑल ओवर इंडिया या फिर ऑल ओवर वर्ल्ड में कैसे स्प्रेड करोगे या फिर क्या सोचते हो आप इस पर?
आप बुद्धिस्ट हैं?
Yes sir.
ओके, तो ये तो आपका दायित्व होना चाहिए ना कि आप इसको कैसे आगे बढ़ाएँगे। मैं तो एक एथिस्ट हूँ, मैं Buddha की रिस्पेक्ट ज़रूर करता हूँ, मैं भारतीय कल्चर की ज़रूर रिस्पेक्ट करता हूँ, पर बुद्धिज़्म को आगे बढ़ाना है, इसका तो सबसे बड़ा ज़िम्मा आपके ऊपर होना चाहिए क्योंकि आप तो प्रॉपर बुद्धिस्ट हैं।
Sir Buddhism I am not a proper Buddhist, बस बुद्धिज्म ये खुद ही एक असीस रिलीजन है।
hmm.
मतलब जो धम्म बोलते हैं, जो टीचिंग है इनकी, जो रिलीजन रिलीजन अभी बोलते हैं।
क्या क्या रिलिजन? देखिए Buddha को Buddha कोई रिलिजन नहीं है। देखिए Buddha कोई रिलिजन नहीं है।
हाँ वही, हाँ वही जो टीचिंग उन्होंने दी है वो एक अथीस्ट की ही टीचिंग है।
हुँ। हुँ, हुँ।
मैं वही बात कर रहा था आपसे कि अभी लोगों ने उसको रिलीजन बोलना शुरू कर दिया, चालू कर दिया उसको।
हुँ, नहीं, कौन कह रहा है?
तो आप
रिलिजन है ही नहीं। सम्राट अशोक अपना अ, शिलालेख लिखवाए थे, तब भी रिलिजन का शब्दावली था, उन्होंने नहीं इस्तेमाल किया था।
सर ये तो अशोक ने कहा, आप कह रहे हो, लेकिन जो आज एक्सपेक्ट माइंड में बैठ चुका है लोगों के, वो एक बुद्धिज्म एक रिलीजन के तौर पर ही देखते हैं।
हुँ। तो देखते हैं तो ये आप आप है ना, आप ना बु बुद्धिज़्म को फ़ॉलो किए हुए हैं, आप ऑफ़िशियल बुद्धिस्ट हैं, तो आपकी ज़िम्मेवारी है ना कि आप उसको कैसे ले जाएँगे आगे या आप मुझसे कैसे पूछ रहे हैं?
Sir I am not ऑफिशियली Buddhist, मैं ऑफिशियली बुद्धिस्ट नहीं हूँ।
हुँ।
अगर आप आपको अगर पता होगा तो 1956 में जब अ, बाबा साहेब ने अ, मतलब धर्मांतरण किया था, तब जितने भी अनटचेबल्स या फिर मैक्सिमम अमाउंट ऑफ जो अन-
हुँ। हुँ। धर्मांतरण किया था? आप कह रहे हैं धर्मांतरण किया था बाबा साहब ने? उन्होंने तो कहा था कि वो घर वापसी कर रहे हैं।
हाँ। अरे इट्स राइट, मैं अभी के मेंटालिटी से आपसे बात कर रहा हूँ, आप फीलिंग्स को समझो ना सर।
हुँ। तो आप हमेशा दूसरों की फीलिंग काहे ले आते हैं? आप अपनी फीलिंग काहे नहीं ला रहे हैं?
मैं अपनी ही फीलिंग की बात कर रहा हूँ।
जब तक आप अपनी अपनी बातें जो है ना दूसरों के मुँह से अपनी बातें जब तक आप सुनते और सुनवाते रहेंगे, तब तक आप डाउटफुल रहेंगे। आप अपनी फीलिंग बात कीजिए ना कि आप बाबा साहब को मानने वाले हैं, आप Buddha को मानने वाले हैं, आप चाहते हैं कि आपका कल्चर वापस अ, भारत में आना चाहिए, तो आपको कमर कसनी होगी कि आप उसको कैसे लेकर आएँगे। समझ रहे हैं ना?
नहीं, एक्चुअली आपने कहा था ना कि मैं।
ये एक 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 इंडिविजुअल का ये काम नहीं है कि आप किसी दूसरे से पूछेंगे कि वो कैसे लेकर आएगा। यहाँ पे हर उस व्यक्ति का दायित्व है जो बाबा साहब को मानता है, उसका ये दायित्व है कि हमें अपनी खोई हुई परंपरा को कैसे वापस पाना है। समझ रहे हैं ना? दूसरे लोगों के लिए ये रिलिजन हो सकता है, धर्म हो सकता है, दूसरे लोगों के लिए कुछ भी हो सकता है, पर जो भारत के लोग हैं उनके लिए ये कल्चर का विषय है कि हमारा खोया हुआ जो कल्चर है, जो मिटा दिया गया है, जो ज़मीन से पुरातत्व से निकल रहा है, वो वापस हमको कल्चर ले आना है, वो कल्चर ही हमारा एक्चुअल कल्चर है। तो ये हर भारतीय का प्रश्न है, एक सिंगल व्यक्ति का नहीं है। ठीक है, चलें आज क्वेश्चन जी।
Okay sir, thank you.
Hmm, okay.